सारे कर्नाटक में ये सांप्रदायिक ध्रुवीकरण की हर संभव प्रयास किया गया था, फिर भी जीते। इसमें एक संदेश जरूर जाते हैं कि सरकार रहते हुए भी कर्नाटक को छीन लिया जा सकता। साबित होते हैं मोदी जी आज ये नहीं। इसका मतलब मैं ये नहीं कहते कि दो राज्यों में जीत चुकी, इसका मतलब हिंदुस्तान जीत लिया है, नहीं। लेकिन जिस कांग्रेस पार्टी को ऑबिचुअरी में डाल दिया गया था, कभी हमारे नेता राहुल गांधी को पप्पू बना के, कभी ये माँ बेटे की पार्टी बना के, कभी गाली गलौज करके, आम लोगों को आंखों में धूल झोंक के कांग्रेस पार्टी की ऑबिचुअरी तय किया गया था। ये कांग्रेस पार्टी खत्म हो गया, अभी क्या करें इन लोग को लेकर। तब देखो, एक, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, तब देखो कांग्रेस पार्टी की फिर सारे हिंदुस्तान में दबदबा बढ़ना शुरू हो गए हैं।
अब तो कहना छोड़ दिया, कांग्रेस मुक्त भारत।
यही मैं कह रहा हूं। इसका मतलब ये नहीं कि हम 2024 साल के चुनाव जीत चुके हैं, नहीं, लेकिन उस दिशा पे धीरे-धीरे हम आगे बढ़ रहे हैं। ये बिल्कुल
धीरे धीरे मतलब 2024 तक नहीं होगा?
नहीं हो सकता, बिल्कुल हो सकता।
हो सकता है। तो अगर एनडीए अपना प्रधानमंत्री कैंडिडेट तय कर चुका है तो इंडिया को कितनी देर लगेगी अपना पीएम कैंडिडेट, और क्या राहुल गांधी प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं?
राहुल गांधी खुद कह दिया मैं प्रधानमंत्री नहीं बनना चाहते, लेकिन राहुल गांधी प्रधानमंत्री ना बन पाए इसलिए मोदी जी ज़्यादा सतर्क है।
हम्म।
अगर नहीं होते तो राहुल गांधी जी की वो डिस्क्वालीफाई नहीं करते। इस
वो तो
कोर्ट कोर्ट
तरीके की
कोर्ट का हुआ,
कोर्ट का ऑर्डर।
इस, नहीं, इस तरीके की, इस तरीके की, इस तरीके की, नहीं, इस तरीके की हरकत करके 2019 साल में रा-, कर्नाटक में कुछ बोले थे और कर्नाटक को छोड़ के केस हुआ गुजरात में, और केस कर रहे हैं कौन?
तो आ, कोर्ट को इन्फ्लुएंस किया था मोदी जी ने, कोर्ट को इन्फ्लुएंस किया था। हम्म।
बीजेपी के एमएलए। दो दो चार तो यहाँ हो गए।
तो
किसका किसका ख्वाहिश क्या थी?
अगर पर कोर्ट तो डिसमिस कर सकता था ना, कोर्ट तो डिसमिस कर सकता था अगर उसमें कोई मायने नहीं था, कोई स्ट्रेंथ नहीं था, वो तो डिसमिस हो सकता था।
हाँ?
क्या आप कह रहे हैं कि कोर्ट को, कोर्ट को इन्फ्लुएंस,
होगा, हुआ नहीं हुआ तो दूसरे जगह होगा। मैं कोर्ट की दोष नहीं देते मैडम, आप इल्जाम थोपना की कोशिश मत किया करो।
पर आप ही कह रहे हैं कि मोदी जी ने किया।
मैं, मैं ये तो जो केस दर्ज करते हैं वो बीजेपी पार्टी के एमएलए, इसलिए मैंने कहा।
हम्म। पर ये तो when there is a rule that they will use it ना।
नहीं नहीं, वो तो कर्नाटक के में, अगर कर्नाटक, कर्नाटक में कोई अगर कोई अन्याय होते तो लोग कर्नाटक में वहाँ भी बीजेपी थे, वहाँ कोई केस लगाते।
ये लॉ किसने बनाया है? पर ये लॉ किसने लाया ना, डेफेमेशन।
नंबर वन, नंबर वन, एक मिनट, एक, एक मिनट।
हम्म।
फिर चले गए गुजरात।
और वहां जाके चुपचाप बैठे रहे, कब मौका मिलेगा। चलते चलते दो तीन साल बाद उनको लगा कि आप सही मौका आ गए, तो चलो अभी मूव कर दो। इसी में बहुत सारे बात आ जाते हैं।
हम संसद की बात करते हैं because you are leader of the party, तो uh, जो uh, पार्टी में uh, आज uh, काले कपड़े पहन के सब लोग गए थे, uh, क्या and the disruption which is happening, लोग तो देख रहे हैं ना, चाहे बीजेपी की वजह से हो या फिर ऑपोजिशन की वजह से हो, जो डिसरप्शन हो रहा है, क्या वो आप समझते हैं ये लॉक जैम कभी हटेगा नहीं?
करिए। देखिए, ये डिसरप्शन प्रोवोक करते हैं सत्तारूढ़ पार्टी। वो चाहते हैं कि सदन ठप हो, सदन इस तरीके की सदन में कामकाज में रुकावट पैदा हो, ये खुद सत्तारूढ़ पार्टी चाहते हैं। नहीं तो मैडम, हमारे मांग बड़े सीमित, बड़े साधारण, बड़े छोटी सी मांग है। क्या मांग था हमारा, बताइए। ये थोड़ा सोचने का कोशिश कीजिए।
कि प्रधानमंत्री आए।
अगर हमारे ये मांग था कि प्रधानमंत्री आप सदन की नेता, प्रधानमंत्री कोई प्रधानमंत्री सिर्फ नहीं है, वो लीडर ऑफ द हाउस भी है, सदन के भी नेता है। देश की प्रधानमंत्री साथ साथ सदन की नेता। सदन चलते हैं, सदन के नेता बाहर बोलते हैं। मेरा मांग था, हमारे पार्टी के मांग था, सदन की नेता बाहर नहीं बल्कि सदन की नेता सदन के अंदर बोले। बस सिर्फ यही मांग था हमारा।
हम्म।
हमारे अभिभावक है प्रधानमंत्री, देश के अभिभावक, सदन के सर्वोच्च पद प्रधानमंत्री, लीडर ऑफ द हाउस. उससे अगर हम एक मांग करें तो पूरा करना उनका जिम्मेदारी बनते, उनका फर्ज बनते हैं। तो आके अगर सदन के अंदर आकर वो अगर कह देते कि हाँ मणिपुर के बारे में मैं बड़ा चिंतित हूँ, दुखी हूँ, ये चर्चा होना चाहिए, आप शुरू करो, मैं आते हैं, बस सिर्फ यही हमारा मांग था। सदन की बाहर चौंतीस सेकंड आपने मणिपुर के बारे में जिक्र किया, सदन के अंदर बीस सेकंड तो कर सकते, आसमान तो टूट नहीं पड़ते, भूकंप तो नहीं होते, सिर्फ यही हमारा मांग था।
आ, अमित शाह के बोल,
अच्छा, आप ये कह सकते कि क्यों प्रधानमंत्री बोले, हाँ दूसरा आप, आपको सवाल ये आएगा, अमित शाह बोलने से क्या नहीं होता, बोलो आप, फिर बताता हूँ।
हम्म, वही मैं पूछ रही हूँ कि अगर होम मिनिस्टर बोल रहे हैं तो।
अच्छा अच्छा, बिल्कुल आपने सही कहा मैडम, बिल्कुल आपने सही कहा।
हम्म
जवाब में ये मैं कहना चाहते हैं, देखिए मैडम, मणिपुर के मुद्दा एक राज्य में सीमित नहीं है। मणिपुर के मुद्दा एक जाति दंगा है।
हम्म
साउथ एशिया में
हम्म
सबसे बड़ा जाति दंगा के नाम होते हैं मणिपुर दंगा। साउथ एशिया में कभी नहीं आज तक हुई, सारे साउथ एशिया में जाति दंगा होते हैं, कभी यूरोप में, कभी अफ्रीका में जाति दंगा देखा हम लोग, लेकिन हिंदुस्तान में ये पहले जाति दंगा हो रहे हैं। इस मैग्नीट्यूड में, इस इंटेंसिटी के साथ, इस तीव्रता के साथ कि साठ हजार लोग विस्थापित हो चुके हैं, डेढ़ सौ से ज्यादा लोग की मौत हो चुके हैं, गांव-गांव में लोग बंकर बना के हथियार लेके गांव को रक्षा करने में जुटे हुए हैं। विवस्त्र होकर हमारा घर की मां बहन को खुले आम विवस्त्र करके घुमाते हैं, फिर सामूहिक बलात्कार, और इसके साथ साथ और दो तीन घटना घटी है जहां सामूहिक बलात्कार हत्या भी हो चुके हैं। न जाने कितने और खबरें हैं बलात्कार हत्या की जिसका जानकारी हमारे पास नहीं है।
आप गए हैं सर मणिपुर?
शनिवार को जा रहे हैं। तो इस समय और दूसरा और एक और इसका डायमेंशन देखिए, और एक डायमेंशन बता रहा हूं। हमारे जाति दंगा को लेकर हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री जब फ्रांस का दौरा करते थे, जहां बास्तिल फोर्ट में विजिट दौरा करते थे, जहां वहां लीजियन ऑफ ऑनर, बहुत फ्रांस का सबसे बड़ा सम्मान उपाधि मोदी जी को, मोदी जी को नवाजे जाते थे सबसे बड़ा उपाधि से। उस समय यूरोपियन पार्लियामेंट में, उसी समय यूरोपियन पार्लियामेंट में ये मणिपुर की जाति दंगा के चलते प्रस्ताव पारित होते हैं। हमारे देश के प्रधानमंत्री जब अमेरिका दौरा करते हैं, बाइडेन के साथ जब उनको हाथ पकड़ के बोलने सुनते कि हम लोग नया एआई आए हैं, लाए हैं अमेरिका और इंडिया, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं है, अमेरिका और इंडिया के रिश्ता के साथ तुलना करते आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अच्छा लगते थे, इतना बड़ा सौदा हो रहे हैं, अच्छा लगते थे। उस अमेरिका में भी इस जाति दंगा को लेकर चर्चा होते हैं। बगल में म्यांमार है, म्यांमार की बॉर्डर खुला, खुली बॉर्डर है हमारे देश के साथ, स्ट्रेटेजिक पॉइंट है हमारा। सारे रिफ्यूजी आते हैं, सारे उधर से औजार आते हैं, और सारे हमारे जो गोल्डन ट्रायंगल सारे नारकोटिक्स ट्रेड होते हैं। तो ये जो मणिपुर की मुद्दा ये सारे दुनिया में फैल गए हैं। It has already assumed an global dimension. तो इस मुद्दा, जो मुद्दा सिर्फ देश के एक राज्य के अंदर सीमित नहीं है, मैं ये नहीं कहते मैडम, मैं ये नहीं कहते कि अमित शाह जी के कोई काबिलियत में कमी है, नहीं।
But if it's a
प्रधानमंत्री जी की मंत्रिपरिषद में किसी की काबिलियत में कोई कमी है ये मैं कह नहीं कहते, ये कहने का मेरा अधिकार नहीं है, हिम्मत भी नहीं है। लेकिन मैं ये मणिपुर की जाति दंगा व्यापकता को देखते हुए मद्देनजर हमारा जरूरी मांग वाजिब है कि प्रधानमंत्री आए और इसमें कुछ कहे।
जब ग्लोबल डायमेंशन की बात कर रही है तो आज ही एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर बात करना चाहते थे, पर उनके पूरे स्पीच के दौरान इतना शोर मचा दिया गया कि वो बोल ही नहीं सके, कोई सुन ही नहीं रहा था।
एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर तो मोदी जी, जयशंकर जी मोदी जी की जय जय कर रहे थे, ऐसा तो कुछ चर्चा में नहीं आए थे।
आप सुन रहे थे?
स्टेटमेंट है, स्टेटमेंट देते थे जयशंकर जी।
तो फिर मोदी जी भी बात करेंगे तो फिर आप बोलोगे कि आप अपने ही जय जयकार कर रहे हो।
जयशंकर नहीं, कोई कुछ नहीं बोलते हैं, कुछ नहीं बोलते। मोदी जी की जय जय करना जरूरी है क्योंकि जयशंकर जी को अपना जगह में बने रहना भी जरूरी है। जयशंकर अगर मोदी जी की जय जय ना करे तो जयशंकर जी के लिए खतरा पैदा हो सकते हैं, जरूर कर सकते हैं वो, क्यों नहीं करेगा। उसके मंत्रिपरिषद के मंत्री है, मोदी जी को सराहना करना जरूरी है। अगर हम रहते मैं भी करते, लेकिन वो स्टेटमेंट दिया करते थे, चर्चा नहीं। आपको गलत फहमी आए। हमारा मांग था प्राइम मिनिस्टर सदन में आए, क्योंकि ये कोई एक दफ्तर की या कोई एक आ, मतलब मंत्रक की दायरे में नहीं होते, ये ग्लोबल दायरे में चले गए।
हम्म हम्म।
जब ग्लोबल दायरे में चले जाते हैं, जब बाइडेन के साथ हाथ मिलाना जरूरी होता है तो मोदी जी उड़ के चल, चल, चलते हैं, जयशंकर नहीं जाते बाइडेन के साथ हाथ मिलाने में और करार बना, बना कर, करने के लिए।